देश में जिस तरफ भी जाएं, बेरोजगारों की एक बड़ी भीड़ है और जिनके भी रोजगार हैं, सरकार उनके रोजगार भी छीनने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है। इसी तरह से अगर हम देखें तो शिक्षा मित्र जो बहुत मजबूती के साथ आंदोलन कर रहे हैं, जो अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, जो शिक्षा का एक बड़ा महत्वपूर्ण अंग है और इस देश में पहले ही जहां शिक्षकों की बहुत कमी है, वहां शिक्षा मित्रों को इस शिक्षा की व्यवस्था में लगा के शिक्षा व्यवस्था को चलाने की बात थी, आज उन्हीं शिक्षा मित्रों को सड़क पर लाके खड़ा कर दिया है। इन्हीं शिक्षा मित्रों से इनका हक देने का वादा किया था Yogi Sarkar ने, मोदी सरकार ने, भाजपा सरकार ने, लेकिन इसी भाजपा और Yogi Sarkar ने उसको डंडे के दम पर कहा कि सिर्फ दस हजार लेना है तो ले लो, इसके अलावा हम देंगे नहीं। कहीं भी उनकी कोई बात सुनने को तैयार नहीं है। उत्तर प्रदेश में लगभग एक लाख बहत्तर हजार शिक्षा मित्र हैं और शिक्षा व्यवस्था में इनका बड़ा महत्वपूर्ण योगदान है। और रोजगार के हिसाब से भी अगर देखा जाए तो इतने लोगों को अगर रोजगार सरकार दे पा रही है, उनको उनका हक दे, तो इससे बढ़िया कोई बात हो नहीं सकती। और उनकी मांग क्या है? सिर्फ इतनी तो मांग है कि उन्हें सहायक अध्यापक का दर्जा दिया जाए। इसमें दिक्कत क्या है सरकार को? और सहायक अध्यापक के हिसाब से उनका जो वेतन बनता है वो वेतन दिया जाए। सरकार क्या यह भी नहीं दे सकती? अगर आप शिक्षा व्यवस्था को मजबूत करना चाहते हैं, देश में अच्छी शिक्षा की व्यवस्था करना चाहते हैं, तो अच्छे शिक्षक तो चाहिए आपको। और शिक्षक, शिक्षा मित्र के माध्यम से जब आपके पास में शिक्षक उपलब्ध हैं तो उन्हें उनका हक देने में क्या दिक्कत है? बार-बार उन्हें सड़क पर आना पड़ता है। पिछले दिनों भी उन्होंने कई दिन तक लगातार delhi में आंदोलन किया, क्योंकि Yogi Sarkar तो उन्हें उनका हक तो देती नहीं, हाँ लाठी डंडे उनको जरूर देती है, पुलिस से उन्हें जरूर पिटवाती है, उठवा के जरूर बाहर फेंकवाती है, हक नहीं देती है उनका। तो शिक्षा मित्रों की जो लड़ाई है बिल्कुल जायज लड़ाई है, उनका जो आंदोलन है बिल्कुल जायज आंदोलन है और उन्हें उनका हक मिलना ही चाहिए ताकि देश को न्याय मिल सके, लोगों को न्याय मिल सके और रोजगार की जो सं-, जो समस्या है उस समस्या का समाधान हो सके।